नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel GS नगरी पे। दोस्तों, ये INDIAN POLITY का जो लेक्चर है वो पार्ट फोर है। ओके, हम लोगों ने पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री कर लिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। ठीक है, क्लास खत्म होने के बाद में आप उसको भी देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग करने वाले हैं पार्ट फोर। क्लियर है? पार्ट फोर हम लोग करने वाले हैं, जिसका पार्ट वन टू थ्री हो चुका है। आप लोग डिस्क्रिप्शन में जा करके उसको देख सकते हैं। ठीक है, देखते हैं आज पहला प्रश्न जो, तो पहला प्रश्न है, भारत का संविधान संसार का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इस विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ओके, आपको सही नहीं है, जो असत्य है वो वाला आपको बताना है। देखते हैं कि कथन को। पहला कथन दिया गया है कि भारत का संविधान संघ एवं राज्यों का एकल संविधान है। दूसरा दिया गया है कि संविधान सभा में कानून विशेषज्ञों का प्रभुत्व था। तीसरा है, इसमें विभिन्न देशी रियासतों में प्रचलित कानूनों को भी स्थान दिया गया है। और चौथा है कि भारत के संविधान पर भारत शासन अधिनियम 1935 का प्रभाव रहा है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भारत जो है वो संघ और राज्यों का एकल संविधान है, इसमें कानून विशेषज्ञों का प्रभुत्व भी था। और यहाँ पर जो भारतीय संविधान है इसमें हमें 1935 का जो भारत शासन अधिनियम है उसका प्रभाव भी देखने को मिलता है। ओके, तो इस हिसाब से जो हमारा ऑप्शन जो गलत है वो कौन सा है? ऑप्शन सी गलत है और ऑप्शन सी ही हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे हमें असत्य वाला बताना था। ओके, अब देखते हैं इसकी व्याख्या। तो देखिए लिखा हुआ है, भारतीय संविधान के विस्तृत होने के पीछे निम्नलिखित कारण जिम्मेदार हैं। ठीक है, देखते हैं कि कारण को। पहला है भारत का विस्तार एवं उसकी विविधता। ओके, दूसरा है भारत शासन अधिनियम 1935 का प्रभाव, क्योंकि यह अधिनियम बहुत अधिक कैसा था, विस्तृत था। ओके, और तीसरा है भारतीय संविधान सभा में कानून विशेषज्ञों का क्या था, प्रभुत्व था। ओके, संविधान सभा में किसका प्रभुत्व था, कानून विशेषज्ञों का। ओके, अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, भारत के शासन प्रणाली संसदीय एवं अध्यक्षीय शासन प्रणाली का समन्वय है। दूसरा है, अध्यक्षीय शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व संविधान की कठोरता है। तीसरा है, संसदीय शासन प्रणाली में सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत पाया जाता है। आपको इसमें से कौन सा वाला बताना है, कौन सा कथन सत्य है, ये आपको बताना है। ठीक है, नीचे कूट दिए गए हैं, ऑप्शंस हैं, क्या है, केवल एक, केवल एक और दो, केवल तीन और केवल दो और तीन। तो आपको पता है कि भारत की शासन प्रणाली में कौन सा कैसा अपनाया गया है? कौन सी शासन प्रणाली अपनाई गई है बताइए। देखिए, संसदीय और अध्यक्षीय जो है नहीं अपनाई गई है, यहाँ पे सिर्फ संसदीय शासन प्रणाली अपनाई गई है। ओके, और यहाँ पर अध्यक्षीय शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व संविधान की कठोरता है, ये भी गलत होगा। ठीक है, यहाँ पे कौन सा अपनाया गया है? संसदीय शासन प्रणाली। ओके, और इसकी का हमें सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत पाया जाता है, यही सही होगा, करेक्ट आंसर होगा इसका। आपको पता है कि ये जो है कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन। ओके, ये ब्रिटेन के समान, ब्रिटेन में भी संसदीय शासन प्रणाली है। ओके, और ब्रिटेन से ही ये संसदीय शासन प्रणाली ली गई है। इस तरह से अगर हम देखें तो हमारा जो आंसर जो सही होगा, सत्य वाला बताना है, तो ऑप्शन सी केवल तीन हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलते हैं अब इसकी व्याख्या पर। तो लिखा हुआ है कथन एक और दो सत्य नहीं है, क्योंकि भारत में संसदीय शासन प्रणाली कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन के समान जो है उसे अपनाया गया है। मंत्रिमंडल के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं और मंत्रिमंडल के सदस्य सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अतः संसदीय शासन प्रणाली में सामूहिक उत्तरदायित्व का सिद्धांत पाया जाता है। इसमें विधायिका का कार्यपालिका पर नियंत्रण रहता है। और अध्यक्षीय शासन प्रणाली जो है कहाँ से ली गई है? अमेरिका से ली गई है। ओके, अमेरिका से अपनाई गई है। और इस शासन प्रणाली का आधारभूत तत्व एकल कार्यपालिका का होना है। इसमें राज्य एवं सरकार का प्रमुख जो होता है वो कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। और राष्ट्रपति अपने ही विवेक विवेक के द्वारा किसका चयन करता है? मंत्री परिषद का चयन करता है अपने ही विवेक के आधार पर। और इस इसलिए इस प्रणाली में हमें शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत देखने को मिलता है। ओके, इस प्रणाली में हमें क्या देखने को मिलता है? शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत हमें देखने को मिलता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि कार्यपालिका, विधायिका एवं न्यायपालिका का अधिकार क्षेत्र अलग अलग होता है। ओके, इस प्रकार इस प्रणाली में राष्ट्रपति का कार्यकाल जो होता है निश्चित होता है और उसे इसके कार्यकाल से पहले हटाया नहीं जा सकता है। ओके, राष्ट्रपति को इसके कार्यकाल से पहले हटाया नहीं जा सकता है। ओके, चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, गणतंत्रात्मक प्रणाली के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यहाँ पे अब आपको असत्य वाला बताना है, जो कथन सही नहीं है ये आपको बताना है। देखते हैं, लिखा हुआ है ब्रिटेन में गणतंत्रात्मक व्यवस्था को नहीं अपनाया गया है। दूसरा है गणतंत्रात्मक प्रणाली में राज्य का प्रमुख वंशानुगत नहीं होता है। तीसरा है भारत में राष्ट्रपति का चुनाव जनता द्वारा अप्रत्यक्ष विधि से किया जाता है। और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको पता है इसमें असत्य वाला बताना है। तो देखिए ब्रिटेन में गणतंत्रात्मक व्यवस्था को नहीं अपनाया गया है, ये सही है, ठीक है। और गणतंत्रात्मक प्रणाली में राज्य का वंशानुगत, राज्य का जो प्रमुख होता है वो वंशानुगत नहीं होता है, ये भी सही है।
फिर तीसरा दिया गया है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष विधि से होता है, ये भी सही है, ठीक है। इनमें से तो आपको असत्य वाला बताना था, तो इसमें से कौन, कौन सा होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ओके, ऑप्शन नंबर डी जो होगा ये आपका इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? देखते हैं इसकी व्याख्या को। देखिए क्या लिखा हुआ है, उपरोक्त में से कोई भी कथन गलत नहीं है। ओके, उपरोक्त में से कोई भी कथन गलत नहीं है। देखते हैं, लिखा हुआ है गणतंत्रात्मक प्रणाली में राज्य का प्रमुख वंशानुगत नहीं होता है, बल्कि जनता द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। लिखा हुआ है ब्रिटेन में राजतंत्र व्यवस्था को अपनाया है। ओके, ब्रिटेन ने किसको अपनाया है, राजतंत्र व्यवस्था को अपनाया है, इसलिए वहां का राज्य प्रमुख जो होता है वो सम्राट या महारानी होते हैं। ओके, और इसका चयन जो है वंशानुगत विधि के द्वारा किया जाता है, अतः ब्रिटेन में गणतंत्रात्मक प्रणाली को नहीं अपनाया गया है। क्लियर है? अगला है भारत में राज्य प्रमुख यानी राष्ट्रपति का चुनाव जो है जनता द्वारा अप्रत्यक्ष तरीके से किया जाता है, इसलिए भारत में गणतंत्रात्मक प्रणाली को अपनाया गया है। अमेरिका और भारत की बात करें तो यह लोकतांत्रिक गणतंत्र है, जबकि अगर हम ब्रिटेन की बात करें तो यह लोकतांत्रिक राजतंत्र है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो राज्य का प्रमुख होता है वो किसके द्वारा होता है, वंशानुगत विधि के द्वारा उसका चयन होता है। ओके, इसलिए वहां पर राजतंत्र है और अपने यहाँ गणतंत्र है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसका चुनाव जो है जनता द्वारा होता है। क्लियर है? अब देख चलते हैं अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, भारत में राजनैतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं जनता, संसद, संविधान और कार्यपालिका। आपको करेक्ट वाला आंसर बताना है। तो देखिए भारत में जो राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत है वो किसमें निहित है? जनता में। ओके, कौन है? जनता है। ओके, देखते हैं अब इसकी व्याख्या। लिखा हुआ है भारत में राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत जनता है, क्योंकि भारत का संविधान यानी भारत के हम लोग से प्रारंभ होता है, अर्थात भारत में राज सत्ता जनता में निहित है। ओके, किसमें निहित है? जनता में निहित है। क्लियर है? चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, संवैधानिक शासन व्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, इनमें से आपको जो सही है वो वाला आपको बताना है। ठीक है, करेक्ट वाला आपको बताना है इन दोनों कथनों में। लिखा हुआ है, पहला कथन है, ऐसी शासन व्यवस्था व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। दूसरा है, ऐसी शासन व्यवस्था राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। ओके, यहाँ पर क्या है, व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, और इसमें क्या है, ऐसी शासन व्यवस्था जो राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। इसमें जो कथन सही है वो वाला आपको बताना है। देखिए इसमें जो सही होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए जो होगा वन वाला, ये सही होगा। क्या होगा, ऐसी शासन व्यवस्था व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है। ओके, और यही आपका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर ए। ओके, केवल एक जो है ये आपका करेक्ट होगा, दूसरा वाला जो है ये गलत है। क्लियर है? चलते हैं अब इसकी व्याख्या पर। देखिए क्या लिखा हुआ है, संवैधानिक शासन व्यवस्था में सरकार की शक्ति का स्रोत क्या है? संविधान है। इसमें सीमित शासन व्यवस्था को अपनाया जाता है। व्यक्ति की स्वतंत्रता के हित में राज्य की सत्ता पर प्रभावकारी प्रतिबंध लगाती है, ना कि राज्य की सत्ता के हित में व्यक्ति की स्वतंत्रता पर। ब्रिटेन एवं अमेरिका में संविधानवाद का उदय हुआ है। ओके, ब्रिटेन एवं अमेरिका में किसका उदय हुआ है? संविधानवाद का उदय हुआ है। क्लियर है? चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न है, भारतीय शासन प्रणाली के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ओके, अब यहाँ पर आपको असत्य वाला बताना है, ठीक है, कौन सा कथन असत्य है? तो देखते हैं, पहला दिया गया है सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है। दूसरा दिया गया है एकीकृत शक्ति का प्रावधान किया गया है। अगला है संसदीय शासन प्रणाली जो है उसको गणतंत्रवाद से जोड़ा गया है। और चौथा है लोकतांत्रिक गणतंत्र को अपनाया गया है। इसमें से आपको करेक्ट वाला बताना है कि कौन सा करेक्ट है, ठीक है, करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो देखिए भारत में जो है सर्वोच्च सत्ता जनता में निहित है, ये भी आपको पता है। अभी आपको बताया कि, कि संसदीय शासन प्रणाली को गणतंत्रवाद से जोड़ा गया है, ये भी सही है। और अभी आपको बताया गया है कि लोकतांत्रिक गणतंत्र को भारत में अपनाया गया है। ओके, अमेरिका और भारत में किसको अपनाया गया है? लोकतांत्रिक गणतंत्र को। और ब्रिटेन में लोकतांत्रिक राजतंत्र को अपनाया गया है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें कौन सा ऑप्शन जो है गलत दिख रहा है। यहाँ पर एकीकृत शक्ति का प्रावधान किया गया है, यह जो है हमारा पॉइंट जो है ऑप्शन बी जो है ये सही नहीं है। ओके, इस हिसाब से हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? Option number B. अब चलते हैं इसकी व्याख्या पर। देखिए, राजनीति भारतीय राजनीतिक व्यवस्था या शासन प्रणाली के संबंध में कथन बी जो है वो गलत है, क्योंकि भारतीय शासन प्रणाली में एकीकृत शक्ति को नहीं अपनाया गया है, बल्कि संघात्मक प्रणाली के तहत सत्ता केंद्र एवं राज्यों के बीच विभाजित है। ओके, सत्ता जो है केंद्र एवं राज्यों के बीच में विभाजित है। सत्ता का एकीकृत रूप ब्रिटेन में अपनाया गया है। ओके, सत्ता का एकीकृत रूप कहाँ पे अपनाया गया है? ब्रिटेन में अपनाया गया है। कुछ पॉइंट्स हैं उसको भी देखते हैं। लिखा है, भारत का संविधान हम भारत के लोग से प्रारंभ होता है, इसलिए सर्वोच्च सत्ता जनता में निहित है, अर्थात राजनीतिक सत्ता का प्रमुख स्रोत कौन है? जनता है। दूसरा पॉइंट है, भारत में संसदीय शासन प्रणाली के साथ साथ गणतंत्रात्मक प्रणाली को भी अपनाया गया है, क्योंकि गणतंत्रात्मक प्रणाली में राज्य प्रमुख राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? जनता के द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से किया जाता है, और भारत में राष्ट्रपति का चुनाव जनता द्वारा अप्रत्यक्ष विधि से किया जाता है। क्लियर है? अगला पॉइंट देखते हैं।
लिखा हुआ है, भारतीय शासन प्रणाली में लोकतंत्र के साथ साथ गणतंत्रीय प्रणाली को अपनाया गया है, क्योंकि लोकतांत्रिक प्रणाली में जनता को सरकार को चुनने एवं बदलने का अधिकार होता है। वहीं भारत में चुनाव के माध्यम से जनता को सरकार चुनने एवं बदलने का अधिकार है। क्लियर है? अब देखिए अगला प्रश्न चलते हैं। और अगला प्रश्न है, भारत में पंथ निरपेक्षता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन जो हैं उस उस पर आपको बताना है, उस पर विचार करना है। जो भारत का पंथ भारत में पंथ निरपेक्षता के संदर्भ में आपको कथन दिए गए हैं उस पर विचार करना है। कितने कथन है? चार कथन दिए गए हैं, इनमें से आपको सही वाला बताना है, ठीक है। जो सही है वो आपको बताना है इन कथनों में। एक एक देखते हैं। लिखा हुआ है, पहला कथन है, भारत में पंथ निरपेक्षता की नकारात्मक अवधारणा को स्वीकार किया गया है। दूसरा है, मूल प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता की चर्चा की गई है। तीसरा है, एस आर बोम्मई मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को संविधान के आधारभूत संरचना के रूप में मान्य ठहराया है। और चौथा है, राज्य का कोई अपना धर्म नहीं है। ओके, इसमें से आपको करेक्ट वाला आंसर बताना है कि कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर बी जो है आपका करेक्ट होगा, तीन और चार। ओके, ऑप्शन नंबर बी जो है ये आपका करेक्ट होगा। क्लियर है? ऑप्शन बी तीन और चार ये आपका सही होगा। चलते हैं इसकी व्याख्या पर। ओके, देखते हैं इसकी व्याख्या। तो देखिए उपयुक्त कथनों में से केवल तीन और चार जो है वो सही है। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ उन्नीस सौ चौरानबे में सर्वोच्च न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को संविधान के आधारभूत ढांचे के रूप में मान्य ठहराया है। और केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य उन्नीस सौ तिहत्तर के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने पंथ निरपेक्षता को संविधान का आधारभूत ढांचा माना है। ये आपको कल भी बताया गया था, कल वाले जो क्लास हुई थी उसमें भी आपको बताया गया था। ओके, संविधान के आधारभूत ढांचे का विचार केशवानंद भारती मामले में ही दिया गया है। अगला है, राज्य का अपना कोई धर्म नहीं है और राज्य सभी धर्मों को समान महत्व देता है एवं सभी धर्मों का संरक्षण करता है। ओके, भारत का समाज बहुधर्मवादी है, इसलिए भारत का संविधान सभी धर्मों का समान आदर और सम्मान करता है। अगला पॉइंट है, भारत में पंथ निरपेक्षता की पश्चिमी अवधारणा को नहीं अपनाया गया है, क्योंकि पंथ निरपेक्षता की पश्चिमी अवधारणा नकारात्मक है, धर्म एवं राजनीति को पूर्णतया पृथक मानता है, जबकि भारत में पंथ निरपेक्षता की सकारात्मक अवधारणा को स्वीकार किया गया है। अगला पॉइंट है, मूल प्रस्तावना या उद्देशिका में पंथ निरपेक्षता की चर्चा नहीं की गई है, बल्कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे जोड़ा गया है। क्लियर है?
चलते हैं अब अगले प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ओके, क्या है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं, इनमें से आपको जो कथन सही है वो आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है। पहला है, भारत में मतदान का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार है। दूसरा है, इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारत में मतदान की न्यूनतम आयु 25 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। आपके ऑप्शंस दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो, और ना तो एक ना ही दो। ओके, इसमें से आपको करेक्ट वाला बताना है कि कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि भारत में जो मतदान का अधिकार है एक संवैधानिक अधिकार है, ये आपका ऑप्शन जो है ये सही है और ये वाला ऑप्शन जो है ये गलत है। इस हिसाब से अगर हम देखें तो केवल एक जो है वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब चलते हैं इसकी व्याख्या देखते हैं। तो लिखा हुआ है कि उपयुक्त कथनों में से केवल कथन एक सही है, क्योंकि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 326 में मतदान के अधिकार का उपबंध किया गया है। लोकसभा एवं राज्य की सभी विधानसभाओं में चुनाव में मतदान की न्यूनतम आयु कितनी है? 18 वर्ष है। इकसठवें संविधान संशोधन 1988 के तहत सन 1989 में मतदान के अधिकार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई, ना कि 25 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष। ओके, अगला पॉइंट है, ग्राम पंचायत के चुनाव में भी मतदान करने की न्यूनतम आयु कितनी है? 18 वर्ष ही निर्धारित की गई है। अब चलते हैं अगले प्रश्न पे, और अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। ओके, यहाँ पर पांच वो दिए गए हैं, ठीक है, ऑप्शंस दिए गए हैं, इनमें से आपको सही क्रम बताना है इनका कि इसका सही क्रम क्या है। तो भारतीय प्रस्तावना के संदर्भ में कि किस शब्द को पहले लाया गया है, पहले बोला गया है प्रस्तावना में, ठीक है, ये आपको बताना है। पहला है प्रभुत्व संपन्न, दूसरा है लोकतांत्रिक, सी है गणराज्य, अगला है पंथ निरपेक्ष और पांचवा है समाजवादी। ओके, इसमें आपको क्रम बताना है कि कौन सा क्रम आपका बनेगा, ठीक है। तो अगर आप देख देखेंगे तो यहाँ पर कौन सा क्रम बनेगा, पहले कौन सा आया है प्रभुत्व संपन्न, फिर समाजवादी, फिर आया है आपका पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिक, गणराज्य। ओके, इस हिसाब से आप देखें तो one two three four five, okay, A E B, A E D, A E D, A E D, ये देखिए डी वाला ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट होगा। ओके, डी वाला ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट होगा। चलते हैं अब इसकी व्याख्या पर। तो देखिए उपयुक्त में से ऑप्शन डी जो है वो सही है। देखते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका, भारत के हम लोग, ठीक है, से शुरू होती है, हम भारत के लोग से शुरू होती है। ओके, और यह बतलाती है कि संविधान की शक्ति का स्रोत जो है वो जनता में निहित है। क्लियर है? देखिए, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष एवं लोकतांत्रिक गणराज्य की प्रकृति को बतलाता है। ओके, और समान न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व संविधान का उद्देश्य है। ओके, तो देखिए संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पहला हो गया समाजवादी, फिर इसके बाद में आया पंथ निरपेक्ष, फिर लोकतांत्रिक गणराज्य। ओके, इस हिसाब से आपने देखा कि यहाँ पर कौन सा सही है, प्रभुत्व संपन्न, फिर समाजवादी, फिर पंथ निरपेक्ष, फिर लोकतांत्रिक, फिर गणराज्य। क्लियर है? अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। और अगला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ओके, आपको सही नहीं है जो कथन है, असत्य वाला कथन जो है यह आपको बताना है। ओके, पहला दिया गया है यह पंडित नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है। दूसरा है इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। तीसरा है यह संविधान का अंग नहीं है। चौथा है इसका संशोधन केवल एक बार ही किया गया है। ओके, इसका संशोधन केवल एक बार ही किया गया है। आपको असत्य वाला बताना है। तो आपको पता है कि जो भारत भारतीय संविधान की प्रस्तावना है ये जो है आ, हमारे संविधान का अंग है। ओके, और यही जो है ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ पर बताया गया है कि ये अंग नहीं है। ओके, तो यही जो है ऑप्शन है करेक्ट आपका। अब चलते हैं इसकी व्याख्या देखते हैं। और लिखा हुआ है ऑप्शन सी गलत है क्योंकि प्रस्तावना को भारतीय संविधान का अंग माना गया है। उच्चतम न्यायालय ने बेरूवाड़ी मामले बेरूवाड़ी संघ मामले 1960 में अपने द्वारा दिए गए निर्णय को अस्वीकार कर केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का अंग है। पंडित नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया, जिसे संविधान के द्वारा 22 जनवरी 1947 को स्वीकार कर लिया गया, जो संविधान की उद्देशिका बनी। उद्देशिका गैर न्यायिक उद्देशिका गैर न्यायिक अर्थात इसकी प्रकृति न्याययोग्य नहीं है, इसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अगला पॉइंट है, केशवानंद भारती मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया कि उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है, परंतु इसमें निहित मूल विशेषताओं में संशोधन नहीं किया जा सकता। अभी तक प्रस्तावना में केवल एक बार ही संशोधन हुआ है, वो कब हुआ है? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा उसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया है। ओके, अगला पॉइंट है, सर्वप्रथम अमेरिकी संविधान में प्रस्तावना को सम्मिलित किया गया था। और इसके बाद अगला पॉइंट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का आदर्श कहाँ से लिया गया है? फ्रांस के संविधान से लिया गया है। तो आज के लिए इतना ही, यहीं पे हम लोग खत्म करते हैं। ओके, अगला हमारा पार्ट जो है उसमें इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद। और अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है लास्ट वाली तो आप लोग उसको वीडियो को देखिए, उसमें भी काफी अच्छे प्रश्न हैं, ठीक है, जो कि आपके पिछले परीक्षाओं में आए हुए हैं, उन्हीं प्रश्नों को यहाँ पर लाया गया है। ओके, तो काफी इंपॉर्टेंट सेशन है और आप लोग मिस मत करिए इसको, डेली देखिए। और लास्ट वाली वीडियो को भी अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज उसको भी देखिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी वो सारी वीडियोज। ओके, तो आज के लिए इतना ही, चलते हैं फिर, जय हिंद।